Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, stray vacancy round start हो चुका है। आज इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि stray vacancy round क्या होता है, इसमें पार्टिसिपेट कैसे करें और इसमें कितने मार्क्स तक सीट मिल सकती है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप मेरे से कोई सजेशन लेना चाहते हैं तो आप मेरे को कॉल कर सकते हैं। जिन स्टूडेंट ने मेरी बुक डाउनलोड की थी उन सभी से मैंने बात की थी, मोबाइल नंबर आपके पास है, आप कोई भी सजेशन लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम चर्चा करेंगे stray vacancy round क्या होता है। हम इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि इंडिया में एमबीबीएस बीडीएस एडमिशन के लिए दो प्रकार की काउंसलिंग अथॉरिटी होती हैं। एक होता है एमसीसी और दूसरी स्टेट काउंसलिंग अथॉरिटी। एमसीसी द्वारा फर्स्ट, सेकंड और मॉपअप राउंड की काउंसलिंग करवाने के बाद एम्स, जिपमर, बीएचयू, एमयू और डीम्ड यूनिवर्सिटी की वैकेंट सीट को कंसर्न्ड इंस्टीट्यूट को ट्रांसफर कर दी जाती है और ये एमसीसी द्वारा वैकेंट सीट भी पब्लिश कर दी जाती है कि कौन से इंस्टीट्यूट में कितनी वैकेंट सीट हैं। इसके साथ ही एक एलिजिबल कैंडिडेट की लिस्ट भी पब्लिश कर दी जाती है जिसमें वो कैंडिडेट होते हैं जिन्होंने एमसीसी के फर्स्ट, सेकंड और मॉपअप राउंड के लिए रजिस्ट्रेशन किया था मगर उनको कहीं सीट नहीं मिली थी। इंस्टीट्यूट द्वारा उसी लिस्ट के अकॉर्डिंग वैकेंट सीट पर मेरिट के अनुसार वहां पर प्रेजेंट स्टूडेंट को एडमिशन दिया जाता है। इस राउंड को stray vacancy round कहा जाता है और ये लास्ट राउंड होता है। स्टेट काउंसलिंग अथॉरिटी भी इसी प्रकार का प्रोसीजर फॉलो करते हैं। कुछ स्टेट में गवर्नमेंट सीट के लिए stray vacancy round counselling authority द्वारा कंडक्ट करवाया जाता है और प्राइवेट सीट के लिए इंस्टीट्यूट को इंस्टीट्यूट कंडक्ट करवाता है stray vacancy round. अब इस राउंड में पार्टिसिपेट कैसे करें? एम्स, जिपमर और कुछ डीम्ड यूनिवर्सिटी के stray vacancy round के लिए शेड्यूल जारी हो चुका है। आप जिस इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेना चाहते हैं उसकी वेबसाइट पर visit कर लें, आपको वहां पर stray vacancy round का शेड्यूल और वेन्यू मिल जाएगी। सभी 19 एम्स की वैकेंट सीट के लिए एम्स दिल्ली द्वारा stray vacancy round के लिए काउंसलिंग करवाई जाएगी। जिपमर के लिए दोनों कैंपस पुडुचेरी और कराईकल कैंपस के लिए जिपमर पुडुचेरी द्वारा काउंसलिंग करवाई जाएगी। बीएचयू, एमयू और डीम्ड के लिए उनकी जो वेबसाइट है उस पर आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी। किसी भी इंस्टीट्यूट में stray vacancy round के लिए पार्टिसिपेट करने से पहले वैकेंट सीट और एलिजिबल लिस्ट में अपना नाम अवश्य चेक कर लें, जो एमसीसी द्वारा 27 दिसंबर को जारी कर दी जाएगी। अब हम बात करेंगे इसमें कितने मार्क्स तक सीट मिल सकती है। तो दोस्तों ये डिपेंड करता है इंस्टीट्यूट के वैकेंट सीट और उस इंस्टीट्यूट में कितने स्टूडेंट काउंसलिंग के लिए फिजिकली तौर पर प्रेजेंट होते हैं। हालांकि stray vacancy round में गवर्नमेंट सीट बहुत ही कम रहती हैं और आजकल स्टूडेंट काफ़ी प्रेजेंट रहते हैं, इसलिए कट ऑफ एक दो मार्क्स ही डाउन रहती है। 2016 में पहली बार stray vacancy round इंट्रोड्यूस हुआ था उस समय काफ़ी कम स्टूडेंट इसके बारे में जानते थे, इसलिए उस समय कट ऑफ कम रहती थी, मगर अभी सभी स्टूडेंट इस राउंड के बारे में अवेयर हो चुके हैं, इसलिए कट ऑफ ज़्यादा डाउन नहीं रहती है। अब किन किन स्टूडेंट को इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए? दोस्तों, जो स्टूडेंट कट ऑफ से जस्ट नीचे हैं, जैसे 610 मार्क्स हैं, तो ऐसे स्टूडेंट को इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए और ऐसे इंस्टीट्यूट में पार्टिसिपेट करें जिसमें सीटें ज़्यादा हैं। डीम्ड यूनिवर्सिटी की कंडीशन में उस इंस्टीट्यूट में पार्टिसिपेट करें जिसकी फीस आप आसानी से अफोर्ड कर सकें और उसमें अच्छी खासी सीट भी वैकेंट हो। दोस्तों, stray vacancy round के बारे में मैंने आपको जानकारी दे दी है। अभी कुछ कुछ stray vacancy round का मैं आपको बता देता हूं। जैसे जिपमर ने नोटिस दे दिया है stray vacancy round का, 29 दिसंबर को साढ़े आठ बजे doctor APJ Abdul Kalam JIPMER auditorium Puducherry में ये stray vacancy round conduct होना है। तो जिपमर की आप एक बार सीट देख लेंगे, वैकेंट सीट कितनी रहती है, उसके बाद इसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं दोनों कैंपस के लिए। ये जिपमर के लिए है। इसके बाद में कुछ जो डीम्ड यूनिवर्सिटी हैं उन्होंने भी अपना शेड्यूल दे दिया है, जैसे बीएलडी है, इसने भी stray vacancy round का शेड्यूल और कंडीशन दे दी है। तो आप जिस डीम्ड यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं उसकी पर्टिकुलर वेबसाइट पर आप एक बार visit कर लें, वहां आपको stray vacancy round का शेड्यूल और वेन्यू मिल जाएगा और उसकी कंडीशन भी मिल जाएगी। इसी प्रकार के जो 19 टोटल एम्स हैं उसका भी शेड्यूल आ चुका है। सभी एम्स का जो काउंसलिंग होगा वो एम्स दिल्ली द्वारा ही करवाया जाएगा। इसमें वेन्यू दे रखा है जवाहरलाल ऑडिटोरियम एम्स न्यू दिल्ली में ये 30 दिसंबर 2020 को सुबह 9 बजे से स्टार्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये शेड्यूल दे रखा है। इसके बाद आप BHU, AMU और बाकी डीम्ड का भी शेड्यूल उनकी वेबसाइट पर चेक कर लें और जिस इंस्टीट्यूट में आप पार्टिसिपेट करना चाहते हैं वहां आपको प्रेजेंट होना होगा। तो ये जानकारी थी stray vacancy round के बारे में। बाकी जानकारी जैसे ही मिलेगी, बाकी कोई अपडेट मिलेगी, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। हाँ, अगर आपको इसमें कोई कुछ समझ में नहीं आ रहा है, अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो आप इस वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स लिख सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई अवश्य दूंगा। तो मिलते हैं नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।